Namaste Car और आज हम खड़े हैं इंडियन firefighting व्हीकल के सामने, जिसका नाम है FireTruck. 1906 में लॉन्च हुआ था और ये 2020 का लेटेस्ट जनरेशन वेरिएंट आप देख रहे हैं। कई कंपनीज FireTrucks बनाती हैं। ये अशोक लेलैंड का 1618 FireTruck आप देख रहे हैं, जिसकी कीमत है लगभग 50 lakh rupees. Fire engine, fire tender या फायर अप्लायंस भी कहा जाता है FireTruck को। ये ट्रक firefighting operations के लिए डिज़ाइन किया गया है, जिसकी सर्विस फायर डिपार्टमेंट या फायर ब्रिगेड के हाथ में होती है। फायर इंसिडेंट में इसका मेन पर्पस पानी प्रोवाइड कराना होता है, बट आजकल के मॉडर्न ट्रक्स में कई और टूल्स भी साथ में आते हैं, जैसे pump, ladder, branch pipes, medical supply, ropes, hose pipe और रेस्क्यू टूल जैसी कई चीज़ें। India में 101 emergency नंबर है FireTruck का। और भी कई कंपनीज FireTrucks बनाती हैं। और ये हाईलाइटेड बम्पर, हेडलाइट्स हैं और ये केबल विंच है remote के साथ, जो 1.5 टन तक का वजन खींच सकती है। laxmi company ने डिज़ाइन किया है ये FireTruck। Handle bar, Ashok Leyland की badging, advance fire tender, Ashok Leyland का लोगो, 1618 BS4 ABS की बैजिंग। सिर्फ ड्राइवर साइड ही वाइपर मिलेगा। ऊपर siren और beacon lights हैं, साइड इंडिकेटर, फुटस्टेप्स हैं। लगभग 9.4 मीटर लेंथ है, 3 मीटर हाइट है, 253 mm ग्राउंड क्लियरेंस है और 16,200 केजी ग्रॉस वेट है इस फायर टेंडर का। 3 मंथ्स लगते हैं इस Ashok Leyland Fire Truck को बनाने में। और ये हैं 20 इंच के स्टील व्हील्स, एयर ब्रेक्स हैं, ABS और ऑटोमेटिक स्लैक एडजस्टर ASA के साथ। यहाँ से भरेंगे diesel, exhaust tail pipe, 20 inch के व्हील्स हैं। दुनिया का पहला मॉडर्न FireTruck 1904 में Knox Automobile कंपनी ने यूएसए में बनाया था।
इस ट्रक में 500 लीटर का फोम है 5000 लीटर वाटर, लाइट मास्ट और ब्रीदिंग अपैरेटस है। फोर लाख फिफ्टी थाउज़ेंड रुपीज़ का double stage multi pressure automatic water pump है, ऑटोमेटिक फोम मिक्सचर के साथ। लगभग एक एकड़ तक की जगह में आग बुझा सकता है ये FireTruck. पीछे दो लैडर्स हैं रूफ पे चढ़ने के लिए। और ये टेल लाइट, वार्निंग ट्रायंगल, ऊपर लाइट दी गई है, पाइप्स, ये प्रेशर गेज, ये कंपाउंड गेज और ये हाई प्रेशर गेज है एयरटेक कंपनी का। ये वॉल्स हैं, ये high pressure hose reel, hose pipe connect करने के लिए दो डिलीवरी वॉल्स हैं, हाई प्रेशर ऑन ऑफ करने के लिए। यहाँ से पाइप कनेक्ट होगा डिलीवरी वॉल्स से। ये फ्लैशिंग वॉल्व, ये फोम इंडक्टर, यहाँ से फोम निकलेगा। और ये सक्शन माउथ पानी को सक करने के लिए। ये सेवन के जी एफ प्रेशर का सिंगल स्टेज centrifugal pump है और ये पंप का थ्रॉटल है। प्रोटेक्शन दी गई है लाइट को और ये इंफॉर्मेशन है इस ट्रक की। 31.4% ग्रेडेबिलिटी है। दोनों तरफ 30 मीटर के 10 होस पाइप्स हैं। पीछे 45 मीटर की होज रील मिलेगी। और ये वाटर लेवल इंडिकेटर, ऊपर लाइट। पंप की वाटर थ्रोइंग कैपेसिटी 2250 लीटर पर मिनट है, जिसमें ये 7.5 kilogram force पर सेंटीमीटर स्क्वायर एरिया कवर करेगा 3 मीटर की सक्शन लिफ्ट के साथ। फुल स्पीड पे चलाने पर 2 मिनट में पानी ख़त्म हो जाएगा और फुल स्पीड में पाइप को मैनेज करने के लिए 2 लोगों की ज़रूरत पड़ती है। पावर टेक ऑफ यूनिट है वाटर पंप करने के लिए, जो 7 मीटर डेप्थ तक का पानी सक करके निकाल सकता है। firefighting ऑपरेशन के लिए 63 से ज़्यादा इक्विपमेंट्स हैं इस फायर ब्रिगेड में। 50 वॉट की 4 remote कंट्रोल एलईडी लाइट्स हैं।
Diesel generator है। 380 एम एम डायमीटर क्लच है बूस्टर के साथ। और ये स्पेयर व्हील। आगे non driven I section reverse Elliott type axle हैं और पीछे fully floating single speed hypoid axle है 5.83 आर ए आर के साथ। छः क्रॉस मेंबर्स के साथ बोल्टेड लैडर फ्रेम है। Semi elliptic multi leaf suspension है। सिक्स सीटर है ये FireTruck. Ashok Leyland की 1618 चैसी पर बना है ये FireTruck. और ये है 300 वोल्ट एम्पेयर आउटपुट का G thirty five hundred D portable diesel generator. इसकी कीमत है लगभग सिक्सटी वन थाउजेंड रुपीज़। ऊपर लाइट है। 300 वोल्ट एम्पेयर आउटपुट है इस जनरेटर का। और यहाँ इक्विपमेंट्स हैं और यहाँ फायर फाइटिंग होस पाइप्स हैं
गन है ये ऊपरी
और ये फोम थ्रोइंग जेट गन है।
फॉग नोजल है ये। ओके ठीक है।
आइए ऊपर चल के देखते हैं। और ये वाटर टैंक, उसके आगे फोम टैंक है। और ये 10.5 मीटर का एल्यूमिनियम एक्सटेंशन लैडर। ये पानी की टंकी है। और ये फोम का टैंक है आगे। ये लाइट मास्ट है। और ये रिवॉल्विंग लाइट, फोम टैंक और ये beacon light, fire bell और siren और ये डिटैचेबल सर्च लाइट। काफ़ी लंबा लैडर फ्रेम है।
यहाँ पर भी होस पाइप्स और इक्विपमेंट्स हैं, रस्सी दी गई है, टूल किट्स हैं, रैम्प्स भी दिए गए हैं किसी गाड़ी को निकालने के लिए। और ये है लाइट मास्ट पैनल, ऊपर लाइट है। कॉस्मोटेक कंपनी का लाइट मास्ट remote है, remote से भी आप लाइट को कंट्रोल कर सकते हैं। Safety valve, pressure gauge, mast up down, main MCB. और यहाँ पर आपको कई सारे सेफ्टी इक्विपमेंट्स मिलेंगे, जैसे कुल्हाड़ी और लोहे के डंडे, हथौड़ा भी है, पाइप्स हैं, ऊपर लाइट है, कई सारे नोजल्स हैं और ये ब्रीदिंग apparatus, ये oxygen सिलेंडर, कई सारे औजार दिए गए हैं अलग अलग सिचुएशंस के लिए। यहाँ से भरेंगे Diesel. आइए पीछे का पैसेंजर साइड डोर खोल कर देखते हैं। मैनुअल विंडोज़ हैं, हैंडल बार है चढ़ने के लिए, फुट स्टेप, प्लेन रूफ है, ऊपर बर्थ दी गई है, ऊपर लाइट है, चेन सॉ भी मिलेगी, विनाइल अपॉल्स्ट्री, हुक्स हैं। और ऐसा सकता है डैशबोर्ड, टू स्पोक स्टेयरिंग है। ये भी लाइट का remote है। आइए ड्राइवर साइड डोर खोल कर देखते हैं। यहाँ पर भी मैनुअल विंडोज़ हैं, हैंडल बार्स हैं इजीली चढ़ने उतरने के लिए। ये फुट स्टेप्स, ऐसे इतनी आगे सीट्स और ये पैडल्स, ये win plate, gross vehicle weight, axle load और ये manual hand brake, Williams controls के पैडल्स हैं, एडजस्टेबल सीट है ड्राइवर के लिए। और ये है जेड एफ का S six thirty six six speed manual transmission. और ये फायर गियर है पीछे के इक्विपमेंट्स के लिए, पैसेंजर सीट। और ये आहूजा का पब्लिक एड्रेस सिस्टम है यूएसबी और siren के साथ। सनवाइजर्स नहीं मिलेंगे। और ये इलेक्ट्रॉनिक Diesel कंट्रोल, ABS और हज़ार्ड लाइट के बटन्स। यहाँ थोड़ी स्पेस दी गई है ड्राइवर के लिए। स्विच बोर्ड है, फ़ैन के वेंट्स और ये डैशबोर्ड के फिनिश और ये मैनुअल स्टीयरिंग, लाइट के कंट्रोल्स, हॉर्न का बटन और ये वाइपर के कंट्रोल्स।
और ये है इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर जो दिखाएगा speed, RPM, fuel level, coolant temperature और कई इंफॉर्मेशन। ये फ्यूज़ बॉक्स, ओबीडी बॉक्स। हाँ ये ट्रक ऑन कर लेते हैं। ये air pressure, speed, RPM, odometer और ये coolant temperature, fuel level, reading light. और ये है 5660 cc inline six cylinder B S four turbocharged intercooled H series diesel engine, common rail system और आई ई जी आर टेक्नोलॉजी के साथ। 180 हॉर्स पावर है, 660 एन एम टॉर्क है और 3 का एवरेज मिलेगा 250 लीटर के फ्यूल टैंक से और लगभग 90 किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीड है। अशोक लेलैंड का एच सीरीज़ इंजन है ये।
ऑन कर देना। थोड़ा और एक्सप्लेन कर देना धीरे धीरे करके
और ये फोम थ्रोइंग गन है, अलग अलग स्प्रे ऑप्शंस हैं इसमें। काफ़ी लंबा थ्रो है, 2250 लीटर पर मिनट ये वाटर पंप कर सकती है। 7.5 के जी एफ प्रेशर है।
तो कैसा लगा आपको अशोक लेलैंड का FireTruck? हमें कमेंट्स में बताइए। Thank you.